है अलो एवरिवन वेलकम टो गेट एक्सि लेंस प्रीवेस बेएस और एक्स अर रिवर्स बाहस में कैसे यह वर्किंग होती है डायोड की उसकी अस्टणी की थी और मैंने बोला था कि उनकी current equations जो रहती है कैसे उसमे current का variation होता है वो हम लोग अलग से एक वीडियो में देखेंगे तो मैंने ये comparative study आप लोगों को यहां पर कराऊंगी जब आपका unbiased रहता है diode forward और reverse bias में रहता है और यह बहुत ही important है gate point of view से current equation जो रहती है diode वो बहुत ही important है तो देखें कैसे होता है यह हम लोगों ने study किया है unbiased condition के अंदर मतलब इसके अंदर हम लोगों ने कोई भी voltage अप्लाई नहीं किया रहता है forward में हम लोग P को positive terminal से and N को negative terminal से connect करते हैं यह ने देखा था हम लोगों यह बहुत है कि forward bias में क्या है जो depletion width होती है क्यों सब्सक्विक्रीज हो जाता है और reverse bias के अंदर क्या रहता है कि आपके जो इनक्रीज हो जाता है अब क्या होता है अगे देखिए करेंट के से फ्लो होती है इसके अंदर तो हम लोगों ने देखा था कि जो डिप्ट है और डिफ्यूजन ने वह प्रोक्रसेस इक्वल होती है और एक करन्ट फ्लो होती है आई-drift, देखिए, इन तीनों cases में दो टाइप की current flow होगी, एक flow होगी drift current, और दूसरी flow होगी diffusion current, अच्छे से समझेगा आप लोग, एक दूम focus के साथ समझेगा, दो टाइप की current, हमारे इसके अंदर दो फिनोमिना हो रहे, मैंने बोला तो diffusion कब होता है, जब आपका concentration gradient होता ह concentration gradient इसके अंदर लाई कर रहा है, इस तरफ ज़्यादा हो ले, इस तरफ कम हो ले, इस तरफ ज़्यादा electron से, इस तरफ कम electron से तो we got dn by dx and dp by dx, so concentration gradient is there, so diffusion current will be there, okay, drift कैसे आई, drift मैंने बोला था कि जब भी आपको दिखे word electric field का आप वहाँ पर आंख बन करके टिक कर देजे कि कि वहाँ पर drift current आएगी ही आएगी, ठीक है, तो इसके अंदर electric field कैसे आयता, वो हम लोग देख चुके हैं, एक inbuilt electric field जनरेट हो था, अब electric field आ गया, तो उसकी वज़े से कि होगा drift process होगा, drift process की वज़े से drift current आएगी, ठीक है, अब यह जो drift current है, यह भी कि होगी, दो type की and due to electrons हैना, और जो आपकी diffusion current है वो भी, दो type की होगी due to holes and due to electrons, ठीक है, तो अनबाइस condition में तो हम लोगों ने इनकी direction भी देखी थी, तब देखे हैं, जो आपका अनबाइस है dead diode, तब देखे क्या राथा आपका, हम लोगों ने देखा था, ताकि जो आपके diffusion की process थी और drift की process थी वो क्या हो रही थी? इक्वल हो रही थी, ठीक है? अब देखिये, बहुत अच्छा से समझेगा students इसको, क्योंकि हम लोग इससे बहुत ही एक अच्छा derivation करने वाले हैं, जिस पर बेस्ट आपके gate में questions आया हैं, तो देखिये, उसके अंदर आपके unbiased condition के अंदर, क्या हो रहता? unbiased condition के अंदर, जो drift current थी, वो और जो diffusion current थी, उन दोनों का जो summation था, वो 0 था, याट इस net current उसके अंदर चे 0 flow हो रही थी, वो किस में था? equilibrium में था, चीक है? और हमने बोला था कि, इस case के अंदर, जो diffusion current flow होगी, उसको हम लोग बोलेंगे i node, जो diffusion current flow होगी, उसको हम लोग बोलेंगे i node, and, जो drift current है, अब यहां से देखिये, i drift equals to कितना आया? minus of i diffusion, तो i drift कितनी आजाएगी? minus of i node, यह minus क्यों आया? यह current का, आप लोगों ने network में पढ़ा होगा, कि current में minus कब आता है? जब आप उसके convention ले लेते हैं, आप उसको direction assume कर लेते हैं, कि मुझे इस direction के अंदर current positive लेनी है, और उस direction के opposite आपके current flow होने लगती है, तो तब आप उसको negative लेते हैं, तो देखे, हमारे इस case के अंदर drift current, drift कहां से कहां हो रहे हैं, देखे, जो यहां के electron है, वो इधर क्या हो रहते हैं, drift हो रहते हैं, फिर से देखेगा, इस case के अंदर आपके electrons इधर drift हो रहे हैं, holes इधर drift हो रहे हैं, यह हम लोग study कर चुके हैं, तो जो current है, drift current, जो due to electron है, वो किस direction में flow होगी, n2p, तो यह कहां से flow होगी, n2p, क्योंकि आपके electron इधर drift हो रहे हैं, current इधर आजाएगी, तो n2p, hole आपके n2p flow हो रहे हैं, तो आपकी जो hole की वज़े से drift current है, वो भी कहां ही, n2p, तो यह जो drift current है, total, overall, वो किदर से किदर आएगी, n2p, और हम लोग p to n current को क्या ले रहे हैं, positive, जिक्ये, सबसे पहले, देखिए, हम लोगों को ऐसे explain करना पड़ता है, ऐसे बढ़ाना पड़ता है, कि students को जो beginner है, उनके according पड़ाना पड़ता है, तो जिनको पहले से आता है, वो प्लीज अपना patience बनाए रखे, तो जो p to n current है, वो हमने ले ली है positive, ठीक है, is this clear, now see, तो आपके यह जो drift current है, यह कौनसे direction में आ गई है, यह drift current कौनसे direction में आ गई है, n2, p, and diffusion current कौनसे direction में आएगी, diffusion current का भी देखते हैं, देखिए, diffusion current due to holes, अब holes आपके इधर diffuse हो रहे है, okay, तो इसके वज़े से current भी किदर जाएगी, इस direction में, that is p to n, यह चीज में आपको अल्रेड़ी explain कर चुकियों, इसलिए में इसमें जादा time नहीं ले रही हूं, electron के दर diffuse हो रहे है, n2p, तो current कहां सब लोगी, p to n, इन दोनों का जिब समेशन होगा, तो total जो diffusion current है, वो कहां से कहां जाएगी, p to n, तो आपकी diffusion current आगई, वो कहां से कहां आगई, p to n, तो यह हो गई positive और यह हो गई negative, अब देखिए, आप drift current electric field पर depend करती है, और आपकी diffusion current है, वो concentration gradient पर depend करती है, यह हम लोग study कर चुक है, यहां पर क्या हो रहा है कि जो diffusion है और drift है, वो equal हो रही है, equal in the sense, magnitude इनका क्या है, equal है, अगर यह 2 ampere है, तो यह minus ampere is very much large, यह अगर 2 nano ampere है, तो यह भी कितनी होगी, minus 2 nano ampere, मतलब जो इसका magnitude है, वो क्या होगा, equal होगा, चिक है, अब देखे, magnitude equal इसमें इसलिए हो रहा है, इसका मतलब यह है कि जितने आपके carriers drift हो रहे हैं, उतने ही क्या हो रहे हैं, diffuse हो रहे हैं, बहुत अच्छे से समझेगा, students, जितने carriers, जितने carriers drift होंगे, उतने ही क्या होंगे, diffuse होंगे, अब देखे, एक चीज, इसका मतलब क्या है, कि जितने होल्स, P to N, diffuse हो रहे हैं, उतने ही होल्स, N to P क्या होंगे, drift होंगे, फस्तिंग, जितने electrons N to P diffuse हो रहे हैं, उतने ही electrons P to N क्या होंगे, इकोल होगी, तो अब देखे, यहां पर कितने होल्स हैं, इस साइड आपके जो होल्स है, वो है P, P, इस साइड और आपके इधर electrons कितने हैं, N, P, और N P equals to कितना हो जाएगा, N I square divided by P P, क्योंकि यहां पर mass section लोग हम लोग apply कर सकते हैं, यह equilibrium में हो, तो यह आपके concentration आगई, किसकी P P और N P की P side की, कहां पर आगई है, P side के जो charge figure है, वहां की value, similarly, यहां पर कितने electrons है, N, N, N holes कितने हैं आपके P N यह कहां गया, Ns है, अब देखिए, मैंने क्या बोला कि जितने holes यहां से diffuse हो रहे हैं, उतने holes यहां से drift हो रहे हैं, अब हम लोग देखते हैं कि maximum कितने drift हो सकते हैं, तो देखिए यहां पर number of holes कितने है PP और यहां पर number of holes कितने है PN अब बताइए मुझे large quantity में कौन है PP और PN obviously PN ज्यादा है, sorry PP ज्यादा है, PN तो बहुत क्या है, minority में उनकी विली तो बहुत ज्यादा कम है तो हमारे पास majority में क्या है PP suppose करो कि यहां पर thousand holes है, okay, यहां क्या है thousand holes है और यहां पर 50 holes है मैं बोल रही हूं कि जितने holes यहां से यहां जा रहे हैं उतने ही holes यहां से यहां आ रहे हैं अब मुझे एक बात बताईे किया thousand holes यहां से यहां जा सकते। अगर यह पूरे की पूरे thousand holes यहां से यहां जाए तो क्या यहां से इसके पास इतने holes के thousand holes available है इसके पास की वो इसको balance करने के लिए thousand holes बेच सके नहीं है इसका मतलब यहां से जो elektrons जाएंगे maximum वो कितने जा सकते है PN PN से एक भी होल, sorry, होल, PN से एक भी होल यह extra नहीं वेद करता क्योंकि उसके पास availability नहीं है तो यहां से maximum कितने drift हो सकते है PN होल तो इसका मतलब यहां से जो diffuse हो रहे हैं वो भी कितने PN होल थी diffuse हो रहे हैं तो यह इदर से 50 बेज रहा है यह भी इदर से वापस 50 होल किया कर रहा है diffuse कर रहा है तभी तो आपकी जो drift or diffusion current है वो क्या जाएगी तो इसा तो पॉसिबल ही नहीं है तो बैलेंस रहता हमेशा इसके लिए यह जितने बेज़ेगा उतनी यह बेज़ेगा तो दोनों साइट से कितने 50, 50, 50 क्या है n-side के holes और n-side के holes that means Pn तो यह चीज बहुत इस पे बेस इंपोर्टन कस्ट आएवे हैं गेट में अच्छे कस्टन आएवे हैं तो इधर से कितने holes diffuse हो रहे है Pn अब देखिए हम किदर के holes की बात कर रहे है P side के भेल वह स्क्रिम्रों की बात कर रहे हैं , ग्रहलं स लगयों ग high V सदूर से रहे रहे ़िपरेंड कर रहे हैं युब वन को क्वांटीटी है युदि कि युद्व चाउड N सब्सों में होल्स कितने हैं युद्यब हो गई ठीक है अब ऐसा नहीं है कि जो पी एन आ गया तो आप लोग बोल दो कि अच्छा है एन साइट के होल से जा रहे हैं जा पी साइट के रहे हैं बट जो नम्बरिंग है वो क्या है इस पर डिपेंड करें इसका मतले भी थाउजेंट में से फिफ्टी जो है वो इसके पास जा र कितने होंगे और यहां से कितने डिफ्ट हो सकते है N P तो यहांसे इन फे सैट कीतना है इचीज आप लोगों को क्लिर होई यह चीज बहुत इंपोर्टन है अगर आको नहीं समझ हम EK कीजिए वीडियो को रिवायंड कीजियो कर से समझें क्या प्रोसेस हो रही है चिक है क्योंकि इसी के बैसिस के आगे प्रोसेड होंगे हम लोग अब देखिए नमबर और यह आप लोगों को समझ में आ गया अब देखिए हम लोगों ने रिलेशन पड़ाता मैंने बोला था आप लोगों को की आगे काम आएगा पीपी अपॉन पीन इ अब एक चीज और देखिए आप लोग हम लोग बात करते ना यह पीपी एनफी टो इनकी क्या यूनेट होती है यह हम लोग देख चुके हैं कि अटम पर सेंटीम में घूब या झड़न crucifix टेंटेतें न हिकं मैंस एक वोल्यूम ज dragging mark इसलिजियो के वहल्युम में यापके कंसंट्रेशन में उसकी यह प्याम फोरे पी पी के अंदर फोल्स है अप एसा नहीं है कि पीपी क्या है यह आपको 1 cm स्क्राइश्ट कर्स सेक्ष्टन एरिया और इस रीजन के अंदर आपके पास क्या है पी, पी, होल्स है, बहुत अच्छा से समझेगा, ठीक है, similarly, next one centimeter width में भी कितने, पी, पी, फिर पी, इस type से आपके ये distribute रहते है, इधर पर आपके ऐसे ही रहते है, N, N, फिर N, N, इस type से N, N, ठीक है, और जो आपके minority में कौन है, P, N, तो P, N भी आपके रहते है, P, N, P, N, P, N, हर centimeter की distance पर आपको ऐसे मिलेंगे, और यहाँ पर क्या मिलेगा, N, P, N, P, N, P, इस type से आपको ये मिलते जाएंगे, ठीक है, अब देखें कि जो drift और diffusion होता है, यह जो यहाँ पर depletion width का जो age होता है, जो यहाँ पर होते हैं, वही क्या होंगे, आगे जाएंगे, सिमिलरली यहाँ भी, जो इस age पर होंगे, वही क्या होंगे, आगे, प्रॉसीड होंगे, तो एक बात बताइए, जब यह P, N, यहाँ से यहाँ गया, हम लोगों ने देखा ना कि यहाँ से होल्स क्या हो रहें, डिफ्ट हो रहें, तो यहाँ से P, N जो है, इधर गये, उसमें कितने होल्स है, P, N, अब हमने बोला कि यहाँ से क्या हो रहें, डिफ्ट हो रहें, तो यहाँ से क्या हो गये, P, N होल्स डिफ्ट हो गये, पहले P, N होल्स अवेलेबल थे, अब वहाँ से P, N होल्स डिफ्ट हो गये, रिमेनिंग कितने बचे 0, 50 अवेलेबल थे, इस 1 cm में 50 सारे के सारे उधर चले गए, कितने बचे 0, and then क्या होगा, डिफ्यूजन होगा, पहले मैंसा नहीं बोरी कि डिफ्यूजन होगा, मैं अप लोगों का समझा रही हूं, अब क्या होगा, डिफ्यूजन प्रोसेस आई, पिक्चर में, डिफ्यूजन होगा, यहां से 50, यहां पर कितने अगए, 50, तो यहां पर अब कंसेंट्रेशन फिर से कितनी होगा, 0 प्लस 50, that is 50, तो किसी भी इंस्टेंट्ट पर कोई जब देखेगा, तो उसको लगेगा, कि यहां पर 50 क्या हो रहा है, मेंटें हो रहा है, तो यहां पर चलता है, तो किसी भी टाइम पर अनपास्ट कंडिशन में, यहां पर हमेशा कितने होगा, और यहां पर कितने एलेक्रॉंस होगे, सेम प्रोसेस, यहां से कुछ जाएंगे, रिदर से उतने होगे और यह बना रहेगा, ठीक है, तो यह जो, थो यह जो PN और NP है ठिके ПN और NP है हम लोग एक तरसे इसको क्या बोल सकते हैं PN क्या बोला मेंने? PN एक तो होगे कि N side के electrons है sorry N side के holes है और यह क्या है P side के electrons है दूसरा हम PN क्या बोल सकते हैं? दूसरा हम यह बोल सकते हैं कि यह क्या है जो है जो एज पर माइनरेक्रटी सी आग एजे पर कंसेंट्रेशन पन zaw और हें पर हें पर एज पर कंसेंट्रेशन होन गज़ नहीं और यह क्या अचभ एये बैलन्स वहरी है। एज पर जो concentration ध्यान रखें, ठ्रो आउट पुरे में PN, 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 but H पर बे कितनी है? PN, यहाँ पे सब जगे N, PN, P, but H पर कितनी है? N, PN, ठीक है? तो यहाँ तक अप लोगों को समझ में आ गया, is this clear? अब लोग इस आई-नोड की बात करते हैं, यह आई-नोड क्या है? अब यह आई नोड, यह आई नोड जो है, इसको बोलते हैं, इसको बोलते हैं, रिवर्स सेचुरेशन करंट और रिकम्बिनेशन करंट, इसको बोलते हैं, इसको बोलते हैं, रिवर्स सेचुरेशन करंट और रिकम्बिनेशन करंट, देखें, क्या होता है, हम लोग इसको लेते हैं, आई ड्रिफ्ट करंट है, जो आपके आई ड्रिफ्ट करंटी, ड्रिफ्ट करिन का फूर्मूला इतना होता है, आपके जो अपका कितने नमर ओफ चार्ज केरियर से, आपका क्यू कितना है, और मुउ इंटु इ, मुउ इंटु इ को हमने क्या नाम दिया था, वीडी, रिफ वेलोसिटी, ठीक है, तो देखे, क्या होता है, कि आप लोगों को यह एलेक्ट्रिक फिल्ड होता है, ना, अनबाइस्ट तो मैंने जब आप लोगों को बढ़ाया था तो मैंने आप लोगों को बताया था कि एक पॉइंट के बाद आप कितना भी इलेक्रिक फिल्ड इंक्रीज करो आपका वीडी क्या होता है इंक्रीज नहीं होता है यह हम लोगों ने देखा था ना जब आपका 10 to the power 4 से अगर ग्र इसके बात जब आप इनक्री साथे ना तो यह आपकी उखेंज जो वीडी जओ है वह इंक्रीज नहीं होता है जिकए अपने इलेक्रिक फिल्ड कितना ही बढ़ा को अगर आपने अलेक्रिक फिल्ड बढ़ा है तो उसके कोड़िंग ना चाहतीyँ मू कम हो जाए गी और वी तो देखिए सपोस कीजिए अभी इलेक्टरिक फिल्ड इन्क्रीज हो गया अगिए रहेगी और कों दोनों का बटिकेशन रहेगा रहेगा आप का इतना चेंज नहीं होगा तो तो पहले भी यहां पर हम लोग एक्सटनल वोल्टेज लगा रहें ना वी एफ लगाया वी आर लगाया तो इस ते लेक्ट्रिक कम हुआ ज्यादा हुआ भले कम ज्यादा हो größte sweet यह एक अश्यार को अब क्या होगा ऽे रहती है वो जो आपकी कीया है उसपे सरक करती है किसपे सथा यह कि क्या है क्या होता है कि देखिए कुखे diva क्या रहता हम इसको ज्वाजे से रिकंबीनेशन अब टंपरेशर जयादा ओस अगा ज्यादा तो यह और पेंट करती है पूरी तरछ से अगे तो यह आई नोड आपको समझ में आ गई एक को एटीपेंड करिए टैम्खरेटर पर दूसरी यह टेपेंड करती है एरिया जो आपका क्रोस सेक्ष्षन अरिया कितना है सेमीकंडक्र का उसपे डिपेंड करती है ठीके तो इस पर भी फॉर्मूलाबेस जो तो यह आपके होती है इस आइनोर डिवर सेचुरेशन करण्ट का फोर्मूला क्या होता है क्यू ए डिएन बाई एलन इंटु एन पी प्लस क्यू ए डिप बाई एल प इंटु पी एन इंटु पी एन इंटु तो इसका मतलब देखिए प्लस के servants हाँ खेए לפ आरुको इंटु एकंऑ कैर्ण्ट से एक आरिमे दिएके सब्सक्राइब की मांचे तो इंटु इसका हो रहा था ना emphasizing कांप आप लोगों के हमने बोलाता है कि यहां से क्या drift हो रहा है hole और यहां से drift हो रहे है BE कि आने तो यह तो current लिग bigger ने तो यहां से यहां पर holes drift हो रहे है Certs कॉ को और यहां से electron drift हो रहा है तो का drift किस पर ळे रहे दे रहा अपना effect раз-information पर दे रहा कंसेंट्रेशन है उस पर डिपेंड कर रही है रही है जो फर्ट ऑफ पर Cart रहे हैं और अगर आप सारी चीजे कॉंस्टेंट रखेर एरिया अगर चेंज करें तो उतने ही अमाउंट से क्या हो जाएगी आपकी यह विवर सेटूरेशन करेंट क्या हो जाएगी चेंज हो जाएगी ठीक है तो इसमें बेस्ट भी क्रेश्टन आते हैं तो आप लोग इस फॉर्मुला को भी अपने माइन में सेट करिये तौक एक विलिबीरियम कंदिशन के अंदर आपकी जो ड्रिफ्ट करन्ट है वह कितनी की माइनस ओभ इस मतलब यह कररंट है और आप आगे माइनस सीन लगा दीजिए तो क्या हो जाएगी यह करण्ट की अश् zich करेंट के तर्फिकरंट क्रेंट फलोगी और इतन ठीक है, तो आपके i diffusion कितनी हो गई अब, i node हो गई, i drift कितनी हो गई, minus i node हो गई और आपके i node की value कितनी हो गई, is this clear, overall current कितनी हो गई आपकी, overall current कितनी हो गई, i equals to i drift, plus i diffusion, कितनी हो गई, i drift आपकी, minus i node, और यह कितनी, plus i node equals to z, is this clear, अब देखते हैं, forward bias case के अंदर, अब देखिए, forward bias case के अंदर कैसे current law होती है, forward bias में क्या होता है, वो अच्छे से देखिए, देखिए, जब यह forward bias हुआ, जब हम लोगों ने इसको किया, क्या P को positive, N को negative किया, तो यह forward bias हुआ, अब मैंने बताए, तो forward bias के अंदर क्या होगा, कि यह जो होगा, क्या होगा, यहां पर क्या हो रहा था, मैंने बोला था, कि आप जब आपका जब यह electric field, मैंने बोला था, कि जब आप apply करेंगे, external जो voltage हम लोग apply करेंगे, तो मैंने बोला था, कि mu into e का product change नहीं होगा, तो इसका जो product रहता है, वो उतना ही रहता है, तो देखिए, अब क्या हुआ, जब आपने forward bias apply किया, तो अब क्या होगा, यह electric field यहां से क्या होगा, बहुत जादा कम होगा, और electric field की वज़े से क्या होगा था, इसके अंदर drift process हो रही थी, तो अब क्या होगी, जो drift process है, वो क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी, इस दिस क्लिए, पहले आपकी क्या हो रहती है, यहां से होल से इधर drift हो रहती है, यहां से electron से इधर drift हो रहती है, जो क्या होगे, कम drift होगे, ठीक है क्योंकि आपके electric field के हो गया बहुत कम हो गया तो अब जो drift का जो process है drift का जो effect है वो क्या हो जाएगा कम हो जाएगा तो जो minority charge के रिएर का flow है वो नेगलीजिबल हो जाएगा एकदम almost zero हो जाएगा ठीक है इसके अंदर diffusion के हो जाएगा बहुत के हो जाएगा तो जो जहाएगा तो इसमें डिफ्यूजन बहुत ज़्यादा होने लग गया तो अब यह क्या करेंगा जितने नमबर और शोर्ट और यहां से ज़्यादाद इप्यूस ओर्याट जादा इप्यूस हो ज़गे अगे उसे ज कि इलेक्ट्रों डिफ्यूज हो रहे थे अब क्या होगा पी एंच से ज्यादा जो होल से इधर डिफ्यूज होंगे एधर से इधर डिफ्यूज होंगे ठीक है ये ठीछ समझ में आ गई अब देखिए जो रिलेशन हम लोगों ने बढ़ाता है ये तो आपका क्या रहेगा वै forward bias तो forward bias के अंदर क्या हो रहा अब आपके जो PP जो PP तो PP ही रहेंगे जो मिल्स होल्स थे P-Side के वो तो उतने ही रहेंगे अब आपके इहां से PN-Hols ना diffused हो के लेट से PN-1 डेल सल्म यह दिप्जीन पिसाइट से वहोर है यादाह यह डिग साथ यहादा। यह बएक्डेलर साथैनों माय इस L एक्डीीयित कुछा है और यह बीड कि टोपयर की कि वी अगिया ओंगया थेक्षूररिक गियर हो गीजाने कि pp upon pn1 इसको अगर मैं अलग-अलग कर दो e to the power q vbi upon kt into e to the power minus q vf upon kt we can write like this so pp upon pn1 is equals to यह इसके value कितनी है pp upon pn जो हमारा unbiased condition में था into e to the power minus q vf upon kt तो देखिए pp से pp cancel हो जाएगा तो आपके pn1 की कितनी value आ गई? pn1 को आप इधर transfer कर दीजिए यह आप लोगों का इधर transfer कर दीजिए यह आएगा pn e to the power qvf upon kt तो आपका यह आगया तो यह आप लोगों का आगया? means अब नए holes जो diffuse हो रहे है p से n side में वो कितने रहे? जो पहले diffuse हो रहे थे multiplied by e to the power qvf by kt तो इस factor से अब क्या हो गए number of holes जो diffuse हो रहे थे वो क्या हो गए? इंक्रीज हो गए और जो आपका np वन रहेगा तो पहले जितने जा रहे थे अब क्या हो रहे उसके इतने multiply के साथ जा रहे तो यह समझ में आ गया कितने अब फिर से एक बार अच्छे से बात सुनिए यह pn1 क्या है? कितने इलेक्ट्रों कितने holes n side में diffuse हो रहे है यह अब यहां पर यह जो pn1 है हम यह नहीं बोल रहे है क यह pn1 जो आपके n side के minority हो गए यह n side के holes हो गए यह आप लोग माइन में एक दम clear रखे बात कि pn1 अब क्या हो गया है यह सिर्फ आपका यह बता रहा है कि कितने number of holes आपके क्या हो रहे है diffuse हो रहे है p side से please आप लोग misconception मत रखना कि यह आप क्या हो गया है पूरे throughout n side में number of holes इस यह और पर जो number of holes और भी क्या है pne है रहे है kई को भी confusion मत रखिया आपके n side में to holes कितने है pn-e sorry n p-e है आपके n side में कितने holes है अभी भी पी N ही है ठीक है चितने और प्रेट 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 अब तो 50 है 50 है अब भी चैंज नहीं होगी है ना वर्यू अभी 50 है तो यह आप इसमें confusion मत create कर जिएका आपके N पी आप ऐसे बहुत बोल दीगे जिएका कि पूरे P साइड में आपके number of electrons जो है जो minority concentration है वह है जी नहीं यह आपके कितने electron N साइड से P साइड में diffuse हो रहे है उसका value है चीक है आप चाहे तो इसको अगर आपको इसकी जो हम लोगों ने सिंबल किया इसको PN1 बोला है आप इसको कुछ और भी बोल सकते हैं जो भी आपको लगे आप P diffuse बोल सकते हैं इसको N diffuse बोल सकते हैं जो भी आपको आपको देख सकते हैं चीक है और यह यह रिलेशन भी आपको बिलकुल माइंड में सेट करना है इसी पर बेस्ट आया हुआ है गेट के अंदर चीक है यह आगया यह क्लियर होगी आप लोगों को आप देखिए मैंने आप लोगों को बोला था कि जो आपकी कांसें रती है और सेंटिमेटर में आप लोगों के डिस्रीबूट रहती है यहां भी यहां भी पी यहां भी अनन इनन इस टाइप से रहती है चिक है अब मैंने बोला तक कि स्वेज़न होगा वो कहां से होता है में पाजा अहां से होता है पॉरंड्वास कंडिशोन के अंधर जो आपके π साट से कितने होborg यहां पर आ हुरे हैं पी एनवन ॉट्स्ट अहां बाट है पी एनवन वं अब यह से कहां जाएंगे हाँ इसनी मिते हों प के अखर बाग cinq सेंटीमीटर के अगई पी लिद माई यहां सेंटीमीटर के इन लिदोinosי तो इहां पर ऑफ ढवाग रहाना है और यहां से आगे कि अगई लिद के जो 1cm उसमें आपका पी इंपी स्मू Х आप लोगों को यहां से PN1 गए और मैंने बोला कि डिफ्यूजन और जो डिफ्यूजन प्रोसेस अथी वह एज पर एफेक्ट डालती है तो एज पर आपके कितने होल सागए पर बाकी जो पूरा समिकंडक्टर है तो क्या है अभी भी पी एन होल्स ही है तो अब यहां अंदर क्या हो गया तो इस प्रोसेस को मिंस यहां से होल्स आपके इसको बोलते हैं यहां से whole inject to N-side के अंदर और यह अब diffusion जो हो रहा है कि इसको process को बोलेंगे diffusion यहां तक लिए injection हुआ फिर diffusion हुआ और आगे जाके क्या होगा recombination हो जाएगा ठीके क्योंकि इसकी अगर हम लोग जो width है तो अगर L से ज्यादा ले ले तो यह क्या हो जाएंगे diffuse हो जाएंगे यह भी हम लोगोंने case पड़ा है तो किस टाइप का case बन गया देखिए हम लोगोंने study किया था excess carrier concentration किया था कि नहीं क्या था उसके अंदर क्या हो रहा था जब लाइट पॉल कर रहे था तो उसके सिर्फ एक साइड पर आप लोगों के करेंट्रेशन के अड़ी इंक्रीज हो रही थी बाकी portion में सेम थी तो उस वज़े से करेंट फ्लो रहे थी और वह एक्सपोनेंशली डिक्य हो रहे थे वही चीज यहां भी होगी यहां पर भी आपकी क्या हो रहा है एक साइड एक एज पर आप लोगों की अब यह क्या हो गया कंसेंट्रेशन ग्रेडिट बुन गया और कैसे डिक्य होंगे यह भी एक्सपोनेंशली जो है केरियर्स डिक्य होंगे क्यों डिक्य होंगे क्यों क्या हो रहा है रीकंबिनेशन होते जा रहा है और यह कम होते जा रहे तो इस डिफ्यूजन की वज़े स से करंट फ्लोगी आई डिफूजन और उसके अंदर हमने यह भी देखा था कि कॉंस्टेंट हम लोग लाइट फॉल कराते थे तो यह जो होता था सिंदग्न फची कमी है यह पाउजिट्यृज प्लीट कर देगा इसको पी अवनग फोड्स सप्लाइ करें इस डाइरिक्शन के लिक है तो यहां पर फिर से फी अन्वन आ गए तो यहां का कॉंस्टेंट रहा है होल की विल्यू फिर यहां से यहां पी एन वन गए और जिस अमॉंट में डिफ्यूज और रिकंबाइन होता रहेगा तो पी एन वन इधर फ्लो हो रही है तो आपकी जो डिफ्यूजिन करंट है होल की वज़े से वह भी किदर फ्लोगी इधर फ्लोगी कि मिलरली आपके जो एन साइट से इलक्रवन से उन के साथ में यहीं प्रोसेस हो रहा हों और यहां पर कितने आशाएंगे यहां सब जगे और यहां सब जगे और दाप तो यहां भी क्या हो इसको इधर से NP1 अमांट में क्या करेगा? इलेक्रोंस अप्लाइ करेगा तो इसका मतलब इसकी करेंट के दर फ्लोगी? इधर फ्लोगी तो आई एन डिफ्यूजर ये इधर फ्लो रही तो आपका KCL भी सेटिस्वाई हो रहा है आपका KCL भी सेटिस्वाई हो रही तो आप लोगों की आई डिफ्यूजर करेंट ऐसे फ्लो होने लग देगे तो ऐसे आप लोगों को एक ओवर्डो करेंट मलती है डिफ्यूजर करेंट ये इस P2N अब देखे एक चीज़ जो डिफ्यूजर करेंट है और चब आपके इलेक्ट्रों ऑने कंई प्रियों बौ अइसी ही हैalah करके जो होल्स आये हैं ऐसे एक्सपॉनेंशल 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 होंगे और आपके इलेक्ट्रोंच आये हैं वह ऐसे होंगे और फिर एक जगह पर उसकी वेल्यो के होजाएगी जो Axis Carrier Concentration है तो जीरो हो जाएगी और जो equilibrium में आपके से study कर लीजिए क्योंकि आगे आप लोगों के सीजे रिलिवेंट होंगी ठीक है तो यह आप लोगों को समझ में आ गया है अब देखिए पहले क्या हो रहा था यहां से यहां पर पी एन जो है वह आ रहे थे इधर से इधर कितने फोल्स आ रहे थे पी एन अब कितने आ रहे है पी एन वन और पी एन वन और पी एन में रिलेक्शन अमको पता है यह होता है पी एन वन क्या हो गया जितने पहले आ रहे थे अब इतने अमांट में एक्स्ट आ ठीक है तो पहले जो diffusion current थी वह कितनी फ्लो हुरी थी जो आपकी I diffusion थी वह कितनी थी I node थी कितनी थी I node थी ठीक है अब जो आपके केरल पंसेंट्रेशन है वह क्या है इस amount से increase हो गए तो आपको जो current होगी ना I diffusion वह भी इसी amount से increase होगा है तो यह आपके diffusion current होती है किसके अंदर forward बायस के अंदर आप लोग देखें यही फॉर्मूला लिखते हैं I node d to the power क्यों VD लख और को डायोड VD भी लिखते हैं VD by KT तो यह ही आप लोग equation लिखते हैं तो यह कहां से आईए यह आप लोगों को समझ में आ गया होगा overall current कितनी फ्लो हो जाएगी I equals to I drift plus I diffusion I drift I diffusion कितना है I node e to the power Q VF by KT और I drift अभी भी कितनी हो फ्लो होगी minus I node ही फ्लो होगी minus I node क्यों फ्लो होगी मैंने बताया था कि जआपका यह जआपके I node current है वो external voltage पर के अगरती डिपेंड नहीं करते तो यह अभी भी अपने अपको maintain रखेगी कितना I node के बराबर ही रखेगी तो current और I node अगर हम लोग formal ले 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 e to the power Q VF upon यह equation जो है आप लोग पढ़ते हैं तो यह आपके diode के current की equation जो mostly आप लोग इसी को study करते हैं ठीके sometimes क्या होता हम लोग यह VF इतना ज्यादा होता है आपका कि यह exponential की power में तो और ज्यादा होता है कि आप 1 क्या कर सकते हैं इसके forward current flow हो रही है ठीक है हम इसको भी note down कर लेते हैं यहां पर यह case कहां पर था equilibrium और forward bias के अंदर क्या हो जाएगा and equilibrium means unbiased अब यहां पर क्या हो रहा है i equals to i diffusion plus hydrate इतना आगया i node चिक है तो यह इतनी current आपके अब आई forward bias में flow हो रही है चिक है इसको आप लोग i node चिक है तो यह हो गया आप लोग इस दिस क्लियर अब देखिये रीवर्स basis में क्या होगा अथी मैं तुक्त गें रीवर्स के हो गया हमने देखा था कि इलेक्र्रीक वृट हमारा क्या हो जाता है बहुत जादा इंक्रीज हो जाता है इंक्रीज हो जाता है अब टिफ्यूजन को अपोज कर रहा था अब टिफ्यूजन को आपोज हो जाएगा ठीके अब जो इसलिशन का यह उपोज करेगा अब नबर आप जो इसलिशन तो उनमें आजाएंगे, decrement आजाएगा, वो कम हो जाएंगे, और जो आपके आइनोड करंट है, अब बाता है यह आइनोड करंट चेंज होगी क्या, देखिए, इलेक्ट्रिक फिल्ट चेंज हुआ है, ठीक है, बट मैंने बोला था कि आपके आइनोड चेंज नहीं होगी, क् किता भी इंक्रीज कर दोगा हमारा, drift velocity तो सेचुरेटी है, तो फिर वो क्लेंज होगी नहीं, तो अभी भी इसके अंदर, अब आई डिफ्यूजन तो इसके अंदर क्या हो जाएगी, नेगलिजिबल हो जाएगी, अल्मोस्ट जीर हो जाएगी, बट इसके अंदर सिर्फ drift फिनोमेना आएगा, और drift फिनोमेना में क्या हो रहा था, जो यहां के minority थे वो drift हो रहे थे, यहां के minority drift हो रहे थे, तो अब सिर्फ इस circuit के अंदर क्या रहे गई, आपकी minority current रहे गई, तो अब सिर्फ इसके अंदर inode flow होगी, that is N2P flow होगी, ओवरल current concept ली होगी, N2P P flow होगी, जो P to N current होगी, ओलमा, 0 flow होगी, ठीक है, तो यह आप लोगों के किस के अंदर रहता है, P N के अंदर, और similarly अब हम लोग इसका फिर से इसी type से derivation करेंगे, जो यह वाला है न, P, P, तो इससे जब हम लोग देखेंगे, तो देखे, आपके, हम लोगों ने क्या क्या यह अगल था VBI-VF क्या था क्या था, क्योंकि यह क्या कर रहा। आप बेरियर P ौटेंछल को डिक्रीज कर रहा था, प्लस वी आरा जाएगा, प्लस यह यहां पर माइनस का, वी आरा जाएगा, ठीक है, तो अब क्या होगी गजो आतृत है, उनकी वैल्यों के प्लस वैल च कि अंदर प्रिवर्स पाइस के अंदर आपके PN1 कितने हो जाएंगे जितने पहले हो रहते माइनस QVr upon KT तो देखे इतने अवाउंट से क्या हो गए डिप्रीज हो गए चिके और तो इसकी वेल्यू बहुत कम होगी बहुत कम 0.000 इतना कुछ होगी तो वह अल्मस्ट क्या हो जाएगी जीरो हो जाएगी और आपके जो ओवरॉल और डिफ्ट करेंट आपके अभी भी कितनी होगी माइनस ठीक है तो हम उसके अंदर फिर से नोट डाउन कर लेते हैं कि आपके reverse bias में I current कितनी प्लोगी I diffusion प्लस I drift ठीक है इसको अपन ऐसे भी लिख सकते हैं almost equal to inode e to the power qvr by kt ठीक है तो यहां कौन dominant कर गया diffusion और इसके अंदर क्या हुआ drift equals to diffusion ठीक है अब यहां पर आपके I diffusion कितनी आ गई I node e to the power minus qvr upon kt minus का I node यह तो अभी भी उतनी ही रहेगी और इसको हम लोग almost equal to I node क्यों क्योंकि इसकी value आपके क्या होती है बहुत कम तो इसके अंदर कौन dominant कर रहा है तो यह देखिए हमारे यह क्या हो गई एक comparative study हमारे पास हो गई तो इन तीनों मेंसे जो सबसे ज्यादा current होती ना वो होती है forward bias के अंदर मेंस forward bias के अंदर हमको बहुत अच्छी values मिलती है amount इसका अच्छा मिलता है current का ठीक है इसके अंदर से के अवा current कर रहा है और कुछ चीजे ब्लॉक कर रहा है कुछ चीजे कोई आगे पास नहीं कर रहा है उस पर हमको जीरो रेस्पोंस दे रहा है तो यही तो रेक्टिफिकेशन में यह होता का हम लोगों ने पढ़ा 11-12 में रेक्टिफिकेशन के अंदर वर्क करता है तो यह कैसे इस पर हमारे DC अनलाइस होगा जो कि हम लोग अनलोग इलेक्टोनिक्स के अंदर स्टेडी करेंगे कि अलग-अलग इसके साथ फोरवर्ड वायस करेंगे वैसे और रिवर्स बायस को बहुत जाद़ इंक्रीज करते तो ब्रेक्डाउन में हो जाते तो हम लोग सेपरेट वीडियो के अंदर ब्रेक्डाउन के भी देखेंगे तो हमारे large current किस में flow हो रही है, forward bias में, तो हमने देखा था, कि exponentially increment होता है, आपके जो forward bias की current की equation ते कितनी थी, i0 e to the power q vf upon kt minus i0, the minus i0 तो negligible है, यह है आप लोगों के, तो यह exponentially ऐसे increment होगी, और यह value रहती है, नी voltage, एक point रहता है, नी voltage, मतलब नी voltage से पहले current to flow होती है, बट उस current की value के रहती है, कम रहती है, बहुत कम रहती है, ठीक है, बहुत ही कम, देखे मिली एंपेर में होती है डायोड की current, तो और इस साइड में लोग N2P, मतलब P2N है यह positive current, negative current है इस साइड मतलब यह N2P flow हो रही है, ठीक है, और उसके बा voltage और बेगर potential दोनों different चीजे है, दोनों same चीज नहीं है, बट ने voltage के बाद ही exponentially एकदम से increase होती है, क्या आपकी forward current, ठीक है, यह forward bias के है, और reverse bias के case में देखिए, अब यह reverse bias increase हो रहा है, मतलब ऐसे तो voltage तो decrease हो रहा है, बट उसको magnitude हो क्या रहा है, increase हो रहा है, but जो current है, reverse saturation current है, इसको leakage current भी बोलते है, तो यह जो leakage current है, यह reverse saturation जो current है, वो voltage पर depend नहीं करती है, तो देखिए, आप लोग कितना पर voltage increase करने है, voltage increase करने पर यह current है, और यह increase नहीं हो रही है, यह इस point पर जाकर एकदम से increase होती है, यह breakdown होता है, तो यह हम लोग इसको separately study करेंगे, तो य I hope आप लोगों को समझ में आया होगा, इतना सब कुछ, चिक है, तो बाकी का हम लोग next lecture में देखते हैं, यह current equation को आप लोग अच्छे से समझीए, इसके जो formula है, वो सब याद कीजिए, इन पर best question आया है, इसको mind में अच्छे से state कर लीजे, तो मिलते हैं next lecture में, thank you so much.